दारू के निशे में हाथ मजदूरी का काम करने वाले दो मजदूरों में विवात के बीच एक मजदूर पर दूसरे ही मजदूर ने जान लेवा हमला कर दिया आरोपी मजदूर ने घायल मजदूर के पेट में चाकू घोपकर उसे बुरी तरह घायल कर दिया बतादे की घायल अवस्ता में घायल मजदूर अपना इलाज करवार ने खुद में उस्पताल पहुचा बतादे की दोनों ही वेक्तियों के बीच किसी बात को लेकर बहस चड़ गई जिस पर आरुपी विकास चंदरशेकर पोरकर ने घायल वेक्तिय अविनाश लक्षमन रगासे को गाली बगदी जिस पर दोनों के बीच विवाद और बढ़िया इसी आरुपी विकास ने अपने पास मौजूद चाकू निकाल कर अविनाश के पेट में घोब दिया जिसके बाद घायल अवस्ता में अविनाश मेयो अस्पताल पहुँचा जहां इलाज के दौक के दौरान अस्पताल प्रशासन द्वारा कि की जानकारी पुलिस को दी गई। जिसके बाद पुलिस अस्पताल पहुचियो पीरित के बयान पर आरोपी की खिलाफ मामला दर्च किया। फिलहाल फरार आरोपी की तलाश पुलिस कर रही है। की खिलाश पुलिस कर रही है। की खिलाश पुलिस को दुख एंचाल पुलिस तके बाद पुलिस कर रही है। तेंचे वर मालमत्य चे तसे शेराविरूट चे गुने आहिक और अध्यापरेंट अरोपिया तक नहीं आरोपिता शोट शुर्वा है। कैमरा परसन अकलेश भारद्वाच के साथ अक्सांसारी BCN News नागपुर What are you waiting for? Enroll for aptitude and scholarship tests and get a scholarship up to 90% on 2-year JEE NEET fees for registration and details call.